उद्भव की स्थिति में पहुंच सकता है जहां उसे एक धर्म गुरु या विश्व गुरु के रूप में देखा जाता था? कैसे हम अपने प्राचीन संस्कार और सभ्यता की पराकाष्ठा तक वापस अपने देश को ले जा सकते हैं?
सनातन परंपरा प्राप्त व्यासपीठ को मौलिक रूप देने की आवश्यकता है। एक दो सनातन धर्माचार्य यदि सद्भावपूर्वक संवाद के माध्यम से स्वस्थ व्यूहरचना करके उसे क्रियान्वित कर लेते हैं तो सनातन संस्कृति की उद्भावना पुनः हो सकती है। इसके पीछे एक दार्शनिक वैज्ञानिक तथ्य है। इस रॉकेट, कंप्यूटर, एटम, मोबाइल के युग में भी सनातन वैदिक आर्य हिंदुओं का जो सिद्धांत है वह न केवल दार्शनिक अपितु वैज्ञानिक और व्यावहारिक धरातल पर भी एकमात्र उत्कृष्ट है। इस संदर्भ में मैं एक उदाहरण देना चाहता हूँ। श्रीमद् भागवत के चतुर्थ स्कंद के अठारहवें अध्याय में तीसरे, चौथे, पाँचवें श्लोकों का अनुशीलन करें तो भूदेवी गाय का रूप धारण करके पृथ्वी पृथ्वी पृथु राजा को प्रबोधित करती है, राजन, कदाचित कोई भौतिक उत्कर्ष का ही पक्षधर हो तो भी उसकी बुद्धि की बलिहारी इसी में सन्निहित है कि वैदिक महर्षियों के द्वारा चिर परीक्षित और प्रयुक्त सिद्धांत को क्रियान्वित करे। श्वेताश्वतर उपनिषद ने उद्घोष किया, नान्यः पंथा विद्यते यनाय। हम पूरे विश्व की ओर दृष्टि डालें तो लगता है कि वेद विहीन विधा से विकास को परिभाषित और क्रियान्वित करने के कारण विकास के नाम पर सर्वत्र विस्फोट है। अतः भौतिक धारा में बहने वाला जो भी तंत्र, वर्ग या व्यक्ति है उसकी भी एक प्रकार से लाचारी है कि वह पूरे विश्व को स्वस्थ जीवन देने की भावना से और विस्फोट जो संभावित है या वर्तमान में विद्यमान है उससे सुरक्षित रखने की भावना से वैदिक सनातन महर्षियों के दृष्टिकोण को अपनावे। सबसे पहले आवश्यक है कि कदाचित एक या दो भी आचार्य व्यासपीठ से संबद्ध जो सनातन ज्ञान विज्ञान से संपन्न हैं वो विश्व स्तर पर इस संदेश को प्रसारित करें तो पूरा विश्व हमारे सिद्धांत के प्रति, वैदिक सिद्धांत के प्रति आस्थान्वित हो सकता है। ऐसी स्थिति में हम निर्विघ्न निर्विघ्नतापूर्वक भारत को भारत के रूप में उद्भासित करने में समर्थ हो सकते हैं। एक ध्यान रखना आवश्यक है कि भारत विश्व का हृदय है। भगवान श्री रामकृष्ण आदि के रूप में यहीं अवतीर्ण होते हैं। ऐसी स्थिति में हृदय की रक्षा बहुत महत्वपूर्ण है। भारत की रक्षा आवश्यक है। मैं एक संकेत करता हूँ, हमारे बहुत ही सुपरिचित सरीखे माननीय दलाई लामा जी साल दो साल में कहा करते हैं कि भारत हम बौद्धों का गुरु रहा है, है रहेगा, लेकिन तत्व पक्षपातो ही स्वभावो धियाम, यह बौद्धों ने हमारे सिद्धांत को अपने शब्दों में गुम्फित किया। अगर पूछा जाए कि भारत जो विश्व गुरु रहा है या संभावित है और सूक्ष्म रीति से आज भी भारत विश्व गुरु है ही, वह किसके कारण? जैनों के कारण, बौद्धों के कारण, अमुक के कारण, अमुक के कारण। तो कहना पड़ेगा कि मनुवादी के कारण। वैदिक सिद्धांत को मनु जी ने अपने शब्दों में गुम्फित किया, बहुत ही मार्मिक दृष्टि से प्रस्तुत किया। तो मनु परंपरा प्राप्त जो सिद्धांत है, उस सिद्धांत के प्रति आस्थान्वित करने की आवश्यकता है। हम एक संकेत करते हैं, भगवान श्री रामकृष्ण आदि के अवतार का भी प्रयोजन क्या है? मनवादी महर्षियों ने जो वेदार्थ को प्रस्तुत किया, उस वेदार्थ को व्यावहारिक धरातल पर लाने का प्रयास करना। और वो रामराज्य धर्मराज्य भी क्या है? रामराज्य में जो आकर्षण था, धर्मराज्य में जो आकर्षण था, उसका मौलिक आधार क्या था? वैदिक सिद्धांत। अगर हम वैदिक सिद्धांत को समझकर विश्व स्तर पर उसे क्रियान्वित करने के लिए भारत में स्वस्थ अभियान चलाते हैं तो पूरा विश्व हमारे साथ होगा। कदाचित कोई जन्मजात कंस जैसा आतंकवादी हुआ भी तो उसके दमन और शमन की क्षमता हमें प्राप्त होगी।
इसके बाद मैं आपसे ये समझना चाहूँगा कि भारत के उस संस्कार और संस्कृति को बचाने के लिए या उसकी रक्षा करने के लिए संस्कृत एक भाषा के रूप में कितना प्रभावी साबित हो सकती है और संस्कृत भाषा के उन्नयन के लिए और हमें क्या करने की आवश्यकता है।
ऐसा है कि हमारे जितने वैदिक वांग्मय वो तो संस्कृत में ही हैं। लौकिक संस्कृत हो चाहे वैदिक ढंग के संस्कृत हो, संस्कृत को छोड़ करके तो हम विकास के मार्ग पर अग्रसर नहीं हो सकते हैं। मौलिक स्वरूप वेदादि का तो संस्कृत में ही है। किसी भाषा में हम उसका अनुवाद करके प्रस्तुत करते हैं तो हमको संस्कृत को अपनाना ही चाहिए। और एक आपको सुनकर आश्चर्य होगा, जो श्रौत याग होते हैं उसमें यज्ञशाला की परिधि में संस्कृत में ही संभाषण किया जाए तभी सफलता मिलती है, अपूर्व की सिद्धि होती है, यजमान को अभीष्ट फल की प्राप्ति होती है। और एक मैं विलक्षण तथ्य ख्यापित करना चाहता हूँ, भारतीय मनीषियों की दिव्यता। संस्कृत को हम देववाणी कहते हैं, तो देवता की जिह्वा पर प्रतिष्ठित जो वाणी थी, तपोबल से भारतीय मनीषियों ने उसे समझकर कर्षित कर मर्त्य लोक में ब्राह्मणादि की जिह्वा पर प्रतिष्ठित किया। गंगा जी का दर्शन हमको भारत भूमि में होता है। गंगा जी ब्रह्मलोक में सन्निहित थी, उनको तपोबल से कर्षित कर हमारे राजर्षियों ने भारतवर्ष में प्रवाहित किया। यमुना जी भी सौर मंडल में स्थित थी, सरस्वती नदी भी ब्रह्मलोक में ही सन्निहित थी, क्योंकि दार्शनिक और वैज्ञानिक धरातल पर जो जल होता है उसका कारण तेज होता है। हमको गर्मी लगती है तो पसीने की प्राप्ति होती है, तेज से जल की उत्पत्ति है। तो जो भी गंगा, यमुना, सरस्वती ये दिव्य धाराएं हैं वो तो तेजो मंडल, सौर मंडल से संबद्ध हैं। ऐसी स्थिति में भारत के महर्षियों की विशेषता थी, चतुर्दश भुवनात्मक ब्रह्मांड में जहाँ जो कोई दिव्य सामग्री थी तपोबल से कर्षित करके भारत में प्रतिष्ठित किया। गोलोक में विहरण करने वाली जो गौएँ थी, मर्त्यलोक में भारतवर्ष में उनको उद्भासित किया। इसी प्रकार देवताओं की जिह्वा पर जो प्रतिष्ठित वाणी थी संस्कृत भाषा, उसको उन्होंने मर्त्यलोक में ब्राह्मणादि की जिह्वा पर प्रतिष्ठित किया। संस्कृत के प्रति हम आस्थान्वित हैं। और आपको सुनकर आश्चर्य होगा कि चैतन्य महाप्रभु के समय में भी जो चैतन्य चरणा चरितामृत आदि ग्रंथों की रचना हुई, उसमें अमुक अमुक के भावों को प्राकृत भाषा में व्यक्त किया गया। क्या सीधे संस्कृत में व्यक्त नहीं किया गया? माने 500 वर्ष पूर्व तक यह मर्यादा थी कि हम लोक भाषा को भी सम्मान देते थे। और वाल्मीकि रामायण के अनुसार हनुमान जी ने सोचा, अगर मैं संस्कृत में ही भाषण करूँ तो सीता जी के मन में यह हो सकता है रावण का कोई छद्म रूप है यह, सीता भीता भविष्यति। तो इस प्रकार से हम लोक भाषा को भी महत्व देते हैं और संस्कृत को भी। थोड़ा हम विचार करके देखते हैं, अर्जुन के गुप्तचर पांडवों के पीछे लगे, दुर्योधन के गुप्तचर पांडवों के पीछे लगे थे। विदुर जी साथ साथ जा रहे थे, कुछ पांडवों को गुप्त मंत्रणा देना चाहते थे ताकि विपत्ति के समय रक्षा हो सके, लेकिन अब दें तो किस भाषा में, संस्कृत भाषा में या वहाँ की क्षेत्रीय भाषा में, तो तो गुप्तचर समझ जाते। लेकिन विदुर जी घर के थे, पारखी थे, वो जानते थे कि म्लेच्छ भाषा ये नहीं जानते, और युधिष्ठिर जी म्लेच्छ भाषा भी जानते थे। इसीलिए जो दुर्योधन का षड्यंत्र संभावित था उस समय कैसे अब किस प्रकार अपनी रक्षा करें, तो म्लेच्छ भाषा का आलंबन लेकर के विदुर जी ने पांडवों को जागरूक किया, सावधान किया। तो हम क्षेत्रीय भाषा का, म्लेच्छ भाषा तक का सम्मान करते हैं, लेकिन संस्कृत तो देववाणी है। संस्कृत में बोलना मानो मौन रहना, न बोलना के बराबर। अगर कोई मौनी बाबा भी संस्कृत में ही बोल लेते हैं तो उनका मौन भंग नहीं होता। संस्कृत के द्वारा ही सचमुच में विश्व का कल्याण हो सकता है, भारत के उत्कर्ष की उद्भावना हो सकती है। एक संकेत आपने भले ही प्रश्न न किया हो, मैं कर दूं अपनी ओर से। पृथ्वी, जल, तेज, वायु, आकाश, ये सब आस्तिक नास्तिक उभय सम्मत जो ऊर्जा के स्रोत माने जा सकते हैं, ये सब संस्कृत को स्वीकार करते हैं और वैदिक वांग्मय की विधा से तिथि को स्वीकार करते हैं। ये अन्य भाषा को स्वीकार नहीं करते और तारीख को स्वीकार नहीं करते हैं। ये जो भूकंप की प्राप्ति होती है तिथि के अनुसार या तारीख के अनुसार, तिथि के आधार पर तारीख का अंकन कर सकते हैं, लेकिन तारीख के आधार पर भूकंप नहीं होते। चंद्र ग्रहण सूर्य ग्रहण की प्राप्ति भी, अच्छा अंतरिक्ष यान में सफलता भी प्राप्त होती है, तिथि के अनुसार, तारीख के अनुसार नहीं। और मधुमक्खियों की बिरादरी में जब मर जाते हैं तो मधुमक्खियाँ जो शोक सभा करती हैं वो तेरहवें दिन, तिथि के अनुसार तेरहवें दिन करती हैं। इसका अर्थ यह है कि संस्कृत वांग्मय में देववाणी है, उसके द्वारा पूर्व की धर्म की सिद्धि होती है। और आज इस कंप्यूटर मोबाइल के युग में भी अगर लिपि की दृष्टि से देखें और वैज्ञानिकता की दृष्टि से देखें तो संस्कृत और उसकी लिपि जो है देवनागरी, उसका अत्यधिक महत्व सिद्ध होता है। अतः संस्कृत के प्रति आस्थान्वित होना उचित है और विश्व कल्याण में प्रयुक्त तथा विनियुक्त है।
स्वामी जी, चूँकि आप धर्म और संस्कृत के साथ साथ विज्ञान पर भी गहरी रुचि, गहरी पकड़ रखते हैं, तो आज के इस यांत्रिक माहौल में, यांत्रिक दुनिया में कैसे उसके विपरीत प्रभावों से बचा जाए, कैसे विज्ञान के विपरीत प्रभावों से दुनिया को बचाया जाए, इसके बारे में आपकी क्या राय है, अगर आप कुछ प्रकाश डाल पाएँ।
श्रीमद् भगवद गीता के अठारहवें अध्याय में विज्ञान के तीन भेद का वर्णन, उन्हीं शब्दों में नहीं जिस जिन शब्दों में मैं कह रहा हूँ या कहना चाहता हूँ। तमोगुण की प्रगल्भता, तमोगुण का उत्कर्ष जब होता है, तमोगुण के चपेट में जब हमारी बुद्धि आ जाती है, तब जो ज्ञान विज्ञान बुद्धि में उद्भासित होता है उससे सर्वथा विपरीत बोध की प्राप्ति होती है। और रजोगुण का उद्रेक होने पर अयथावत विजानाति, न सर्वथा यथार्थ न सर्वथा अयथार्थ, कुछ अंशों में यथार्थ कुछ अंशों में अयथार्थ। जब सत्व गुण का उद्रेक होता है तब वैदिक ज्ञान विज्ञान माना जाता है, दूध का दूध पानी का पानी। ऐसी स्थिति में आजकल जितने वैज्ञानिक हैं, चमत्कृतियाँ हमको परिलक्षित हो रही हैं और दिशाहीन व्यापार तंत्र और शासन तंत्र के द्वारा विज्ञान को उद्भासित करने वाले वैज्ञानिकों का, इंजीनियरों का उपयोग और विनियोग हो रहा है, उसके गर्भ से विस्फोट निकल रहा है। हम एक संकेत करना चाहते हैं, आस्तिक नास्तिक उभय सम्मत ऊर्जा के स्रोत हैं पृथ्वी, पानी, प्रकाश, पवन। ये चारों के चारों दूषित, विकृत और क्षुब्ध या कुपित बना दिए गए और इन्हीं तत्वों से हमारे शरीर की भी उद्भावना संरचना हुई है। इसका अर्थ है कि हमने विकास के नाम पर ऐसा विनाश को मोल ले लिया है और जिस विनाश के मूल में हमारे मनु महाराज की चेतावनी की उपेक्षा है। मनु महाराज ने चेतावनी दी, मनुस्मृति ग्यारह तिरसठ के अनुसार मैं बोल रहा हूँ, महायंत्र प्रवर्तनम, महायंत्रों का प्रचुर आविष्कार और प्रयोग भी होता रहे और कोई भी मान बिंदु सुरक्षित रहे, विकृत होने से बचे, विस्फोटक न बने, कह पाना कठिन है। मान बिंदुओं को विकृत और विलुप्त करना हो तो प्रचुर मात्रा में महायंत्रों का आविष्कार और प्रयोग करें, क्योंकि महायंत्रों का आविष्कार और प्रयोग होता है जब प्रचुर, तब जलधाराओं का विलोप होता ही है, वन का विलोप किया ही जाता है उनके प्रयोग से, महायंत्रों के प्रयोग से पर्वतों का विलोप किया ही जाता है, खनिज खनिज पदार्थों का कर्षण किया ही जाता है। और आजकल विकास का मापदंड महायंत्रों के माध्यम से महानगर है। जब महानगर की संरचना करते हैं तो वन में रहने वाले, गांव में रहने वाले व्यक्ति महानगर की ओर पलायन करते हैं। न संयुक्त परिवार वन में टिकता है, न गांव में टिकता है, महानगर में टिक ही कैसे सकता है। जब संयुक्त परिवार का विलोप होता है तब सनातन कुलाचार, गीता के पहले अध्याय में जाति धर्माः कुल धर्माश्च शाश्वताः कहा है। बहुत से लोग आजकल कहते हैं हम वर्ण तो मानते हैं, जाति नहीं मानते। उनको गीता के पहले अध्याय का अर्जुन का जो वचन है, जाति धर्माः कुल धर्माश्च शाश्वताः, सनातन कुल धर्म, सनातन जाति धर्म, तो वह भी विलुप्त हो जाता है। कुल वधु विलुप्त हो जाती है, कुल वर विलुप्त हो जाते हैं, कुल देवता विलुप्त हो जाते हैं, कुल गुरु विलुप्त हो जाते हैं। संयुक्त परिवार के विलुप्त होने पर, विकृत होने पर, इन सब के विकृत होने का प्रभाव यह पड़ता है कि मनुष्य विकास के नाम पर संतान उत्पन्न करने और भोजन करने की यंत्र मशीन बन जाता है। तो मशीन बनाने में तो मानव जीवन की सफलता नहीं है। मानव जीवन का जो पवित्र उद्देश्य है, जन्म मरण की अनादि अजस्र परंपरा का आत्यंतिक उच्छेद, उसी से हम सुदूर हो जाते हैं। महायंत्रों के माध्यम से विकास को क्रियान्वित करने की विधा का यह विस्फोट है। ऐसी स्थिति में हमको कितनी चिड़िया उड़े आकाश चारा है धरती के पास, पक्षी नभोमंडल में ऊंचाई तक उड़ान भर ले, जब उसे थकान का अनुभव होता है, भूख का अनुभव होता है, प्यास का अनुभव होता है, तो फिर वह पृथ्वी पर आने के लिए बाध्य है। इसी प्रकार विकास के नाम पर हम बहुत उछल कूद मचाने के बाद भी अंत में अब सोचने के लिए बाध्य हैं कि सनातन विधा के अनुसार विकास को हम परिभाषित करें, क्रियान्वित करें। संयुक्त परिवार का विलोपक न हो, मानव बिंदुओं का विद्वेषक न हो, महंगाई का ख्यापक न हो और मानव जीवन की सार्थकता का उद्भाषक हो। उस विकास को हम विकास कहते हैं। बुरा न मानो होली है, विकास के नाम पर जो हो रहा है सब अभिशाप है।
vedic Ganit का प्रणेता आपको माना जाता है और आपके साथ साथ बहुत सारे शंकराचार्यों ने vedic Ganit पर काफ़ी काम किया है। कैसे ये आधुनिक विश्व के परिप्रेक्ष्य में इसको फिर से जीवित किया जा सकता है, कैसे ये इसे आम जनमानस के लिए उपयोगी बनाया जा सकता है? बहुत सारी किताबें भी आप vedic Ganit के ऊपर लिख रहे हैं, थोड़ा उसके बारे में हमें बताएं।
श्री Govardhan Math Puri पीठ के मान्य एक सौ तैंतालीस में जगत गुरु शंकराचार्य स्वनाम धन्य श्री Bharati Krishna Teerth जी महाभाग उन दिनों एमए ही कहते थे, एमएससी को भी। एक साल की अवधि में सात विषयों से एमएससी, एमए की परीक्षा प्रथम श्रेणी से उत्तीर्ण की। चौदह भाषा के वो ख्याति प्राप्त विद्वान थे। चौदह वर्ष की आयु में उन्होंने जो संस्कृत में संभाषण किया था, आज जिसको मद, मद्रास नहीं कहते हैं, पहले मद्रास कहते थे, वहीं की उनकी जन्मस्थली थी। उन्होंने संस्कृत में संभाषण के उपलक्ष्य में सरस्वती की उपाधि प्राप्त हुई थी। उन्होंने आठ वर्षों तक इतनी विद्वत्ता प्राप्त करने के बाद भी तप किया। तपोबल से उन्होंने शुल्ब सूत्र आदि का अनुशीलन करके, अथर्ववेद आदि का अनुशीलन करके, ज्योतिष शास्त्र का अनुशीलन करके संस्कृत भाषा में सूत्रों की रचना की। सोलह तेरह तीन, सोलह सूत्र, तेरह उपसूत्र और तीन कूट सूत्र, जिसका अर्थ लगाना बहुत कठिन है। कुल छोटे छोटे संस्कृत के वाक्य बत्तीस बनाए, उसकी व्याख्या उन्होंने अंग्रेजों में की, अंग्रेजी में की। उससे पहले उन्होंने पंद्रह गणित पर ग्रंथ लिखा था। दुर्दैव के दुर्विपाक से उनके वो सब ग्रंथ यत्र तत्र उनके भक्तों के घर में रखे गए थे, दीमक के वो शिकार हो गए। अब ऐसा भी लगता है कुछ विदेशी तत्वों ने उनके शिष्यों से उन ग्रंथों को प्राप्त कर लिया, उसमें वो समर्थ भी हुए। जो भी हो, उनके जीवन काल में ही उनके द्वारा विरचित गणित के पंद्रह ग्रंथ लुप्त हो चुके थे। मोतियाबिंद की स्थिति में गणित के एक पांडुलिपि जो अमेरिका में छोड़ गए थे, कालांतर में उन्हीं की शिष्या स्वामी नारायण संप्रदाय से संबद्ध मंजुला त्रिवेदी जी ने उसको प्रकाशित करवाया। उनके जीवन के बाद में, जीवन काल के बाद में वो ग्रंथ प्रकाशित हुआ। आज विश्व में Vedic Mathematics के रूप में उसकी चर्चा है। भारत में जैसा कि हर उत्तम वैदिक परंपरा से प्राप्त विज्ञान को भी सांप्रदायिक कहकर उपेक्षित कर दिया जाता है, तथापि पूरा विश्व भारत के बाहर का जो जगत है वो बहुत उससे लाभान्वित हो रहा है। मैं उसका परिचय केवल दो शब्दों में, दो वाक्यों में देना चाहता हूँ। कल्पना कीजिए, गणित जटिल विषय माना ही जाता था। बैलगाड़ी या ट्रैक्टर की उसकी चाल थी तो राजधानी एक्सप्रेस की चाल उन्होंने उन सूत्रों के माध्यम से दी। तो गणित को सरल करने का यहाँ तक उन्होंने प्रतिज्ञा की है। गणित के जो चौदह पंद्रह विभाग होते हैं सब मिला करके, उन सारे विभागों में ये सूत्र इस ढंग से रचे गए हैं कि सारे विभाग को वो उन्नत कर सकते हैं। सारे विभाग में उन सूत्रों को हम क्रियान्वित करके उत्कर्ष को प्राप्त कर सकते हैं। सुगमता की दृष्टि से vedic Ganit है। जहाँ तक मेरा प्रश्न है, सुगमता दुर्गमता की ओर ध्यान न देकर सिद्धांत रक्षा की दृष्टि से अब तक मैं समझता हूँ दस ग्रंथ तो मेरे गणित पर प्रकाशित हैं। उसमें एक सौ सूत्र लगभग, एक सौ पृष्ठ लगभग vedic Ganit के एक दो सूत्र पर ही लिखा गया है। बाकी सब तो गणित में शून्य जो है वो क्या है, भाव पदार्थ है और स्थान की दृष्टि से प्रथम अंक है और गणना की दृष्टि से प्रथम अंक एक है। इसको आधारशिला बनाकर अब तक दस मेरे गणित के ग्रंथ प्रकाशित हैं। हिंदी में कुछ ग्रंथों का गणित दर्शन आदि ग्रंथों का स्वस्ति गणित का भी अंग्रेजी में अनुवाद हो चुका है। कुछ का अंग्रेजी में अनुवाद हमारे मार्गदर्शन में एक महान भाव कर रहे हैं। तीन ग्रंथ अभी कंप्यूटर पर हैं, उनमें दो ग्रंथ तैयार है, Puri जाने के बाद संभवतः मैं छपने के लिए दे दूँ। इस समय गुरु पूर्णिमा के अवसर पर वो ग्रंथ छप जाएंगे। एक का नाम है शून्य समुल्लास, केवल तैंतीस पृष्ठों में है। अब तक जो एक हज़ार पृष्ठों की सामग्री मेरे मस्तिष्क में शून्य और एक को लेकर है, उसको सारार्थ के रूप में पैंतीस पृष्ठों में केवल व्यक्त किया गया है। एक गणित का और भी ग्रंथ है और एक ऐसा ग्रंथ लिखा गया है अंकागमांक अंक अक्षरा अक्षरागमांक मालिका, अक्षरागमांक मालिका, एक ऐसा ग्रंथ भी है कंप्यूटर में जब हम छपने देंगे, उसमें व्याकरण, तंत्र और गणित तीनों को का सामंजस्य साध करके लिखा गया है। भगवत कृपा से, भगवान सूर्य की कृपा से विश्व में एक अद्भुत ग्रंथ होगा। और हमारे एक मान्य शिष्य हैं काशी में, बिंदेश्वरी प्रसाद मिश्र जी, उन्होंने एक बार प्रूफ भी देखा है। तो हमने एक संकेत किया कि इतने ग्रंथ, तीन ग्रंथ अभी कंप्यूटर में हैं, और हमारा विचार है कि Vedic Mathematics विश्व को जिन्होंने दिया भारती कृष्ण जी महा महाग, उनके ग्रंथ की बृहद व्याख्या भी की जाए। उसके लिए हमने पचास पृष्ठ लिख के छोड़ दिया है। दो साल बाद संभवतः दाना पानी रहा तो उस ग्रंथ की हम व्याख्या करेंगे। लगभग ऐसा लगता है दो हज़ार पृष्ठों में वो ग्रंथ जाएगा। पूर्वामनाय वैदिकार्थ गणित उसका नाम रखा गया है। इतना मैंने कहा। और अगर आप पता लगावें, हम तो सत्य ही बोलते हैं। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी, कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के महान गणितज्ञ दो बार आ चुके हैं मेरे पास। यद्यप हमारे ग्रंथों का प्रचार प्रसार नहीं है, शासन तंत्र इसलिए हमारे ज्ञान विज्ञान को भी उपेक्षित करता है, क्योंकि हम किसी राजनीतिक दल के नहीं हैं। और आजकल किसी राजनीतिक दल का ना होना और ख्याति प्राप्त पद पर प्रतिष्ठित होना <laughs> एक बहुत विचित्र पहेली है। लेकिन ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी, कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के महान गणितज्ञ दो बार मेरे पास आ चुके हैं। एक बार उन्होंने बिना किसी सूचना के नब्बे नब्बे नब्बे, तीस, चार बार में इतना समय लिया, मिनट, नब्बे मिनट नब्बे मिनट नब्बे मिनट और तीस मिनट। दोबारा वो आए तो फिर पैंतालीस मिनट मुझसे समय लिया गणित पर। और उनका यह कथन है, मेरा नहीं, कि विश्व में अगर गणित एक प्रतिशत है तो Govardhan Math Puri पीठ में शत प्रतिशत गणित है। गणित का केंद्र अगर कोई है विश्व में सबसे उत्कृष्ट तो उसका नाम है Govardhan Math Puri पीठ। उनके ये वाक्य हैं अंग्रेजी में। और एक उत्तर कोरिया, दक्षिण कोरिया के भी गणितज्ञ अपनी ओर से केवल मुझसे मिलने के लिए उतनी दूर से आए। और एक बार रायपुर में, ये रायपुर में एक गणित सभा का आयोजन था, जिसमें मैं समझता हूँ तीन चार देशों के गणितज्ञ आए थे। और एक पारसनाथ पांडे गणित विभाग के महान विद्वान इलाहाबाद विश्वविद्यालय में हैं, उन्होंने जयपुर में एक गोष्ठी का आयोजन किया था, जहाँ तक मुझे ध्यान है एक सौ देश के, विश्व में संभवतः दो सौ चार देश हैं, एक सौ देश के गणितज्ञ आए थे, मेरी अध्यक्षता थी। तो इस प्रकार से गणित के क्षेत्र में भी Govardhan Math Puri का स्थान भगवत कृपा से सर्वोच्च है।
और अंत में मैं आपसे यही पूछना चाहूँगा कि आज कल के जो बच्चों में अगर हमें अपने संस्कार डालने हैं तो एक पिता के तौर पर, एक समाज के तौर पर हमें क्या करना होगा जिससे कि हम भारत के निर्माण में अपना योगदान अपने स्तर पर कुछ न कुछ दे पाएँ।
एक चुटकुला सुनाता हूँ। एक गंगा तट पर अतरौली अलीगढ़ के पास स्थान है राम घाट, तो वहाँ पूज्य उड़िया बाबा जी महाराज का आश्रम है, वहाँ मैं था। वहाँ के ट्रस्टियों ने मुझसे कहा कि ये जो आम के बाग हैं फसल की दृष्टि से इस बार बेच दिए गए हैं, इनसे जो आमदनी होगी उससे आश्रम चलेगा। मैंने सुन लिया। फिर मेरा ध्यान गया जो बाग की रखवाली कर रहे थे, जिनको, जिन्होंने ठेके पर फसल को लिया था, एक साल बाद आम के वृक्ष में आम आते हैं, ऐसी प्रसिद्धि है, उसके आधार पर संभावित था कि आम इस बार लगेंगे। तो गरीब थे, ठेके आज जिन्होंने लिया था, उनका एक बालक, उनकी पत्नी और वो स्वयं ढोल पीट के कैसे तैसे गुलेल का उपयोग करके बंदरों को भगा रहे थे। हमने सारी बुद्धि लगा दी। सत्रह वर्ष में हम इस वेश में आए, उससे पहले हमारे भी तीन तीन आम के बाग थे, लेकिन ब्राह्मण होने के कारण <laughs> हम लोग उस ढंग से नहीं देख पाए, हमारी बुद्धि काम नहीं कर रही थी। हमने किसी से कहा कि वो जो रखवाली कर रहा है उस व्यक्ति को बुलाओ। हमें मालूम था कि गांव का है, गाली ज़रूर देगा। मैंने कहा भाई अभी तो मंजरी फूल भी नहीं लगे हैं, फल की बात तो क्या है, इनकी रक्षा के लिए तुम इतना प्रयत्नशील हो, तीन व्यक्ति लगे हुए हो। उसने कहा बाबा तेरी अक्ल पे पत्थर। सबने कहा शंकराचार्य, हमने कहा अरे ये क्या जाने, कहने दो, बाबा तेरी अक्ल पे पत्थर, तुम्हारी बुद्धि काम नहीं करती। हमने कहा ना। उन्होंने क्या कहा, सुनो, अगर टहनियों को ही बंदर तोड़ देंगे तो फूल कहाँ से लगेंगे, फूल नहीं लगेंगे तो फल कहाँ से लगेंगे। ये ट्रस्टी तुम्हारे हमसे रुपया ले लेंगे, हम गंगा जी में तुम्हारे नाम पे डूब के मरेंगे। अब तुम्हारी बुद्धि ठीक हो गई ना, समझ में आ गई बात? हमने कहा बिल्कुल ठीक हो गई। हमने दृष्टांत दिया, दार्ष्टान्तिक ये है जब टहनी ही टूट जाए, समझ गए, पुत्र रत्न की प्राप्ति, पुत्री रत्ना की प्राप्ति के लिए बहुत तप करना पड़ता है। बाल्यकाल में, युवावस्था में, बचपन से ही संभावित जो गृहस्थ होने वाले हैं लड़की लड़के, उनका जीवन आरंभ से ही संयत रखना पड़ता है। अगर छात्र जीवन में ही जीवन दिशाहीन हो गया तो आगे क्या होगा। फिर एक विचित्र बात है, सनातन धर्म के अनुसार तो हम सदगृहस्थ जो ये हैं, सदगृहस्थ हमारे सनातन धर्मी सदगृहस्थ, वो चाहें तो जगदीश्वर को लाला बना सकते हैं, जगदीश्वरी को लाली के रूप में जन्म दे सकते हैं। इतना तपोबल ना हो तो कम से कम प्रबुद्ध योगा भ्रष्ट योगा भ्रष्ट कारक कोटि के महापुरुष देशभक्त को भी जन्म दे सकते हैं। बहुत से प्राणी घूम रहे हैं, तो जैसे गुरुत्व युक्त चुंबक में जंग आदि कालुष्य दोषों से विनिर्मुक्त लोहा को खींच लेने की क्षमता होती है और लोहा में चुंबक के प्रति खींच जाने की क्षमता होती है, उसी प्रकार जो सदगृहस्थ दंपति है उसमें जिस कोटि के जीवात्मा को कर्षित करने की क्षमता होती है उसी कोटि की जीवात्मा को वो लाला या लाली बनाने में, गर्भ के रूप में प्रतिष्ठित करने में समर्थ होती है दंपति। समझ गए ना? इतनी तैयारी हो, इतना आरंभ हो, ऊंचे से ऊंची जीवात्मा को, ऊंचे से ऊंचे जो ऋषि कोटि के, मुनि कोटि के जीव हैं और जो पितृ लोक में, देवलोक में पुण्यक्षय हो जाने के बाद अब जन्म लेना ही चाहते हैं, उनको जन्म देने में समर्थ अगर गृहस्थ होते हैं तो उच्च कोटि की संतान को जन्म देते हैं। और जन्म भी ले लें तो आप मार्कंडेय पुराण में देखिए, वहाँ पर जो एक माता मदालसा ने अपने बच्चों को लाड़ प्यार देकर जीवन मुक्त बना दिया, नैतिक बना दिया, शुद्धोसी बुद्धोसी निरंजनोसी संसार माया परिवर्जितोसी। यद्यप मार्कंडेय पुराण का यह वचन नहीं है, लेकिन मार्कंडेय पुराण का अभिप्राय है। तो बच्चों में कुसंस्कार न हो, इसका, इसके लिए इतनी सावधानी बरती जाती है। और अंत में एक संकेत और करना चाहता हूँ। माँ का प्रभाव संतान पर पड़े बिना नहीं रहता, पिता का प्रभाव पड़े या न पड़े। महाभारत आदि में क्षेत्र और बीज के समान माता और पिता को माना गया है। दोनों उन्नत हों तो फिर क्या कहना। अगर माता उन्नत है, पिता में कुछ त्रुटि भी है तो संतान अच्छी हो सकती है। जैसे हिरण्यकशिपु बड़ा दुर्दांत था, लेकिन उसकी पत्नी कयाधु भगवत भक्ता थी तो प्रहलाद को उसने जन्म दिया। पिता की क्षमता का अतिक्रमण करके भी माँ ने अपने संतान को जन्म दिया या नहीं। लेकिन उसी के हिरण्यकशिपु के पिता श्रोत्रिय ब्रह्मनिष्ठ कश्यप ऋषि, लेकिन उसकी जो माता थी दिति पतिव्रता होने पर भी प्रदोष काल में संयम का परिचय न देकर पति को स्पर्श करने के लिए बाध्य किया। उस बाध्यता के गर्भ से आतंकवादी उत्पन्न हुए दो, हिरण्यकशिपु हिरण्याक्ष। हमने उदाहरण दिया, और भी बहुत से उदाहरण हैं समय बचाने के लिए। इसलिए मातृशक्ति को सब सर्वथा शील संपन्न बनाए रखने के लिए हमारे यहाँ विधा है। इतनी सावधानी बरती जाए, सतर्कता का परिचय दिया जाए, तब योग्य संतान की उत्पत्ति होती है। देशभक्त, अध्यात्मनिष्ठ, धर्मनिष्ठ व्यक्ति उत्पन्न होते हैं। I am accidental Hindu, I am accidental man से काम नहीं चलता। सबसे अधिक तपस्या यह है कि संतान उत्पन्न हो, इसके लिए तपोमय जीवन हो, दिव्य दिव्य जीवात्माओं को कर्षित करके लाला लाली का रूप दिया जाए। ये सबसे बड़ा उत्कृष्ट संस्कार है गर्भाधान संस्कार, गर्भ के नियोजन का संस्कार। आपको तो मालूम है कि अर्जुन ने गर्भगत जो अभिमन्यु थे उनको लक्ष्य बनाकर चक्रव्यूह में प्रविष्ट होने की विद्या का उपदेश दिया और चक्रव्यूह को भेदन करके निकलने की विद्या का भी उपदेश दिया। लेकिन जब तक चक्रव्यूह को विदीर्ण करके घुसने की विद्या का उपदेश दिया तब तक सुभद्रा जगी थी, और चक्रव्यूह को विदीर्ण करके निकलने की विद्या का उपदेश दे रही थी तो सुभद्रा सो गई, तो गर्भगत शिशु भी सो गया। माँ का सोना ने तेरहवें दिन के युद्ध में अभिमन्यु की मृत्यु का आवाहन कर दिया। इसका अर्थ क्या है? गर्भगत शिष्य को भी संस्कार संपन्न बनाने के लिए कितना संयम नियम है। तो वैदिक विधा से मनुस्मृति आदि में जो गर्भाधान आदि की विधा है और संयत जीवन की विधा है, उस विधा का पालन करके ही हम योग्य संतान उत्पन्न कर सकते हैं। और अंत में विद्यालय इत्यादि का परिवेश, समाज का परिवेश सब उत्तम हो तब जाकर कोई, नहीं तो फिर बहुत संस्कार संपन्न कोई व्यक्ति हो, जैसे चंदन के साथ सर्प लिपटा रहे तो चंदन में विष की व्याप्ति नहीं होती है। वो पूर्व योग्यता तप के प्रभाव से फिर कुसंग में रहकर भी वो अपना प्रभाव डाल देता है। जैसे सर्प के मुख में मणि हो, वह तो अपवाद स्थल है। सामान्य रीति से सतर्कता की पराकाष्ठा गृहस्थाश्रम में वंश परंपरा की स्वस्थ उद्भावना के लिए चाहिए, वो आजकल बिल्कुल नहीं है। एक दिल के टुकड़े हजार हुए, कोई यहाँ गिरा कोई वहाँ गिरा, एक्सीडेंटल जन्म से, आकस्मिकी उत्पत्ति से, रति के निमित्त एक्सीडेंटल दैव योग से संतान की उत्पत्ति होती है, उससे काम नहीं चलता। सबका सारांश से हुआ, जब तक सनातन विधा से भारत में शासन तंत्र की उद्भावना नहीं की जाएगी, तब तक हम अपने अस्तित्व और आदर्श की रक्षा नहीं कर सकेंगे और संभावित दिव्य वंश की संरचना में भी हमारे जीवन का उपयोग और विनियोग नहीं हो सकेगा।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।